नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel technical job Gyan में। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं skill test के बारे में, ट्रेड टेस्ट के बारे में। अगर आपने I T I कर रखी है या फिर पॉलिटेक्निक का डिप्लोमा कर रखा है तो skill test, trade test ये क्या होता है, इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें, किस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, तो इसके बारे में आपको जानकारी होना जरूरी है। भारत सरकार के काफ़ी सारे डिपार्टमेंट ऐसे हैं जो कि I T और डिप्लोमा के लिए skill test का, ट्रेड टेस्ट का आयोजन करवाते हैं और ये इस प्रकार का टेस्ट होता है, इसको क्वालिफाई करना जरूरी होता है। इसमें जो मिनिमम परसेंटेज होते हैं वो आपको उतना नंबर लेके आना जरूरी होता है। अदरवाइज आपने रिटन टेस्ट के अंदर चाहे कितना भी अच्छा स्कोर किया हो, इसको अगर आप क्वालिफाई नहीं कर पाते हो तो आप ऑटोमेटिक उस वैकेंसी से, उस भर्ती से बाहर हो जाते हो। तो आज की इस वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं skill test के बारे में, ट्रेड टेस्ट के बारे में। वैसे देखिए करंट के अंदर DRDO की वैकेंसी चल रही है तो उसी को देखते हुए अपन चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। DRDO की जब भर्ती आई तो काफ़ी सारे बच्चों ने इसके बारे में मुझसे पूछा भी ये क्या चीज़ होती है, कितना टाइम दिया जाता है, किस प्रकार का ये टेस्ट होता है। तो दो हज़ार उन्नीस वाली जो भर्ती थी तीन सौ इक्यावन पदों में टेक्नीशियन ग्रेड ए की जो भर्ती आई थी, I T electrician के चार बच्चे ऐसे थे जो कि मेरे के ऑफलाइन स्टूडेंट थे और उनका अंतिम रूप से चयन हुआ। तो उनसे मैंने बात की भी वहां पे आपको क्या करवाया, कितना आपको टाइम दिया गया, तो उन्होंने जो चीज़ें मेरे साथ में शेयर की है वही चीज़ें आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Senior technical assistant grade B और टेक्नीशियन ग्रेड ए की तैयारी करने के लिए complete non technical study material हमारे द्वारा प्रिपेयर किया गया है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। तो पी डी एफ फाइल के अंदर आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। Technician grade A I T electrician से हो, senior technical assistant grade B diploma electrical से हो, तो मेरे खुद के हैंड रिटन नोट्स है अच्छे तरीके से कंप्लीट स्टडी मटेरियल तैयार किया हुआ है, उसकी भी लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिलेगी। तो हमारे मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए उनका भी आप ऑर्डर कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं skill test के बारे में, ट्रेड टेस्ट के बारे में। इसका जो मकसद होता है आपका प्रैक्टिकल नॉलेज चेक करने का मकसद है, चाहे मकसद होता है चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट का skill test और ट्रेड टेस्ट हो। DRDO के बारे में अपन बात करना, देखिए यहाँ पे आपको साठ मिनट का टाइम दिया जाता है, यानी कि एक घंटे का आपको टाइम दिया जाता है। और किस प्रकार की चीज़ें पूछी जाती है, इलेक्ट्रीशियन वाले बच्चे थे उनसे तो मैंने बात की थी, दूसरे बच्चे थे उन, उन उनसे भी उन्होंने चीज़ें पूछी भी किस हिसाब से क्या होता है, तो वो चीज़ें भी उन्होंने बताई। देखिए अपन बात करें पहले अपन मेनली अपन बात करें I T electrician के लिए, है ना, क्योंकि वो बच्चे भी उसी ट्रेड थे सर, उसी के बारे में मेरे को ज़्यादा जानकारी है। तो देखिए यहाँ पे उन्होंने दो चीज़ें बताई थी भी, एक तो आपके जितने भी टूल्स हैं और आपके जितने भी इक्विपमेंट्स हैं ना, उनके आपको नाम पता होना चाहिए, उनके काम पता होना चाहिए। भी जाते ही टेबल पे सामान रखा हुआ मिलेगा आपको, जो I T electrician के जितने भी टूल्स हैं, जैसे कि आपकी फाइल हो गई, फ्लैट फाइल हो गई, राउंड फाइल हो गई, हेक्सा ब्लेड हो गई, हेक्सा हो गया, हैमर हो गया, है ना, और उसके बाद में आपका वायर स्टिपर हो गया, वायर कटर हो गया, नोज प्लायर हो गई, प्लायर हो गया, स्क्रू ड्राइवर हो गया, ये सब चीज़ें आपको टेबल पर रखी हुई मिलेगी। वो हाथ में उठा करके पूछेंगे भाई इसका नाम क्या है, जब आप नाम बताओगे तो इसका काम क्या है, तो पहले ये चीज़ पूछी जाती है। आपके टूल से, आपके जितने भी इक्विपमेंट्स होती है आपकी ट्रेड से संबंधित, चाहे आप किसी भी ट्रेड के स्टूडेंट हो, तो उनका आपको नाम पता होना चाहिए। तो पहली चीज़ ये होती है, ठीक है। और उसके बाद में जो दूसरी चीज़ पूछी जाती है, दूसरी चीज़ होती है, मेन चीज़ होती है यहाँ पे, ये चीज़ होती है प्रैक्टिकल। प्रैक्टिकल चीज़ होती है। भी यहाँ पे I T I की जो आपकी ट्रेड से संबंधित जो प्रैक्टिकल है ना I T I के अंदर, उन्हीं में से कोई ना कोई आपको प्रैक्टिकल दिया जाएगा। जैसे कि एक बच्चे ने बताया मेरे को डी सी शंट मोटर है उसकी स्पीड कंट्रोल करने के बारे में पूछा गया, यानी कि वहाँ पे एक लैब होती है, लैब के अंदर सारे आपको वहाँ पे सामान मिलेंगे, वो बोलेंगे भी ये आपको प्रैक्टिकल करके देना है, तो वो चीज़ आपको करके देनी पड़ेगी। डी सी शंट मोटर है उसकी स्पीड कंट्रोल करनी है तो सारी चीज़ें वहाँ पर मिलेगी, वो आपको प्रैक्टिकल तौर पर करके बताना होगा। इसी हिसाब से एक बच्चे ने बताया मेरे को वायर दे दिए गए और बोला गया कि भाई जितने भी आप इसके जॉइंट बना सकते हो ना वो जॉइंट बना के दो और प्रत्येक जॉइंट का आपको नाम बताना है। जैसे कि आपका टी जॉइंट हो गया, वेस्टर्न यूनियन जॉइंट हो गया, सीधा दो तारों का जॉइंट हो गया, तो जितने भी जॉइंट होते हैं उन तारों के उनको बना के देने थे और उनका नाम बताना था। तो इस प्रकार के जो चीज़ें हैं वो I T electrician के लिए पूछेगी। और I T आप फिटर से हो तब भी आपके जो फिटर ट्रेड के अंदर जो प्रैक्टिकल होते हैं उन्हीं में से कोई चीज़ आपको दी जाएगी। जैसे कि एक बच्चे को ओम मीटर से रेजिस्टेंस मापने के बारे में पूछा गया, मेगर का यूज किस हिसाब से होता है, केबल का इंसुलेशन टेस्ट करने के बारे में उससे पूछा गया। तो इस प्रकार की चीज़ें उन्होंने बताई है, वो यहाँ पे इस प्रकार से प्रैक्टिकल नॉलेज चेक करते हैं। एक बच्चा उन्होंने बताया ऑटोमोबाइल ट्रेड से था, तो उसका कोई गियर था उसका ऑयल चेंज करने के लिए उसको बोला गया और डिफरेंशियल गियर का ऑयल चेंज करने के बारे में उसको पूछा गया, तो वो चीज़ थी। एक उन्होंने बताया इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड का बच्चा था, तो उन्होंने बताया एक सर्किट बताया जैसा कि उन्होंने मेरे को भेजा भी इस प्रकार से एक सर्किट था जिसमें एक कैपेसिटर लगा हुआ था, डायग्राम बनाया हुआ था और उसके बाद में यहाँ पे एक आपका डायोड लगा हुआ था, ठीक है, और उसके बाद में यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा हुआ था। तो उसमें पूछा गया था भी ये सर्किट किस चीज़ का है, है ना, ये सर्किट किस चीज़ का, ये क्लिपर सर्किट था और इसका काम क्या होता है। उसके बाद में ये जो चीज़ें है ना, कैपेसिटर है, डायोड है, रेजिस्टेंस है, उनको साथ में दिए गए और ये जो सर्किट है, ये जो चीज़ें, इन सबको असेंबल करके आपको बताना है। तो इस प्रकार की चीज़ें वो वहाँ पे पूछी जाती है। मोटर मैकेनिक वाले जो बच्चे हैं उनको अलग अलग इंजन के बारे में साथ में लेके घूमते हैं और इंजन के चीज़ों के बारे में वो पूछते हैं। तो इस हिसाब से प्रैक्टिकल नॉलेज पूछ मतलब चेक किया जाता है। एक तो आपके जितने भी टूल्स वगैरह होती है, बेसिक जो चीज़ें होती है उनके नाम और काम पता होना चाहिए। और I T में आपके जो प्रैक्टिकल होते हैं, मोटा मोटी जो प्रैक्टिकल होते हैं, मेन प्रैक्टिकल, वो आपके क्लियर होने चाहिए, है ना। तो इस हिसाब से चीज़ें वो पूछी जाती है। वैसे देखिए D R D O का आपका जो skill test है, ट्रेड टेस्ट है, ये रिटन टेस्ट के बाद में होने वाला है। लगभग बीस दिन महीने भर का आपको टाइम मिल जाएगा। तो आप अपनी जो गवर्नमेंट I T college है या फिर कहीं पर भी आपने जिस भी कॉलेज से पढ़ाई कर रही है, प्राइवेट कॉलेज है जिसमें लैब वगैरह है, तो वहां पर जाकर के I T के जो मोटा मोटी जो प्रैक्टिकल है, मेगर वगैरह हो गया, ओ मीटर वगैरह हो गया, व्हाइट स्टोन ब्रिज वगैरह हो गया, डी सी मोटरें हो गई, इंडक्शन मोटरें हो गई, जॉइंट वगैरह हो गई, इस प्रकार के जो भी प्रैक्टिकल है दोबारा से आपको उनका अभ्यास कर लेना है, ठीक है। तो इस हिसाब से D R D O का स्किल टेस्ट होता है, चाहे D R D O का हो, चाहे इसरो का हो, चाहे किसी भी डिपार्टमेंट का हो, स्किल टेस्ट होता है। उसके अंदर आपका प्रैक्टिकल नॉलेज चेक किया जाता है और कुछ इसी हिसाब से चीज़ें पूछी जाती है। तो बहुत ज़्यादा अभी से आपको D R D O का अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो इस चीज़ की आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। D R D O में जो सिलेक्शन होता है ना वो होता है मेनली आपके रिटन टेस्ट के आधार पे। इसके अंदर भी फेल किए जाते हैं, लेकिन रिटन टेस्ट में उस कट ऑफ को यानी कि कंपटीशन ज़्यादा होता है तो उसको पार करना, अच्छा स्कोर बनाना काफ़ी मुश्किल होता है। तो अभी आपको पहले है ना आपका जो रिटन टेस्ट है उसी की तैयारी करनी है, बाद में आपको बीस दिन का महीने भर का कम से कम टाइम मिल जाएगा, तो उसके अंदर ये जो चीज़ें अच्छा स्कोर रिटर्न में हो जाएगा तो ये आप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक प्यारा सा लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करना। हमारे Telegram चैनल की लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिलेगी, उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे काफ़ी सारे जॉब अपडेट के नोटिफिकेशन मैं शेयर करता रहता हूँ। Thank you.